नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं SSC GD की आंसर की के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आपको SSC GD की आंसर की चेक करनी है। आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए और वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको SSC GD की आंसर की चेक करनी है। तो आपको बता दें, आंसर की चेक करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहां पर आपको सर्च करना है education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है education India live dot com. Google में सर्च करते आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर सबसे ऊपर वाले वेबसाइट Education India को ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे SSC GD Answer Key 2024। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे SSC GD Answer Key 2024 direct link. आपको इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहां पर सबसे पहले आपको अपने रोल नंबर इस बॉक्स के अंदर फिल करने हैं और उसके बाद पासवर्ड। पासवर्ड आपको अपने एडमिट कार्ड पर देखने को मिल जाएंगे। आपको बता दें पासवर्ड आपकी डेट ऑफ बर्थ ही है, तो आपको क्या करना है, आपको डेट ऑफ बर्थ को पासवर्ड के फॉर्मेट में फिल करना है और लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर सबसे नीचे की ओर आना है और क्लोज पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहां पर आपको देखने को मिलेगा to download your question paper for assessment constable GD in central armed police forces CAPF SSF rifleman GD in Assam Rifles examination 2024, click here to generate it. आपको क्या करना है, आपको यहां click here to generate it में हियर पर क्लिक कर देना है। हियर पर क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने आपकी आंसर की ओपन हो जाएगी। ऊपर यहां पर आप अपने बारे में बेसिक डिटेल देख पाएंगे। उसके ठीक नीचे यहां पर आपको सवाल देखने को मिलेगा, उसका सही जवाब देखने को मिलेगा और आपने कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट किया था वो चूजन ऑप्शन के अंदर देखने को मिलेगा। तो जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं, पहले सवाल का सही जवाब है तीसरा ऑप्शन और इस कैंडिडेट ने पहला ऑप्शन सेलेक्ट किया था, तो ऐसे में इन्हें यहां पर नंबर नहीं मिलने वाले हैं। दूसरे सवाल के अंदर देख सकते हैं यहाँ पर सही जवाब है दूसरा ऑप्शन और सही जवाब है इसके साथ ही इस कैंडिडेट ने भी दूसरा ऑप्शन ही सिलेक्ट किया है।
ऐसे में इन्हें यहाँ पर नंबर मिलेंगे। तो कुछ इस प्रकार से आप SSC GD की आंसर की चेक कर सकते हैं। हमने आपको SSC GD की आंसर की चेक करने को लेकर पूरी जानकारी दे दी है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।